एक छोटे से गाव में जहां सब लोग मिल जुलकर एक साथ रहते थे इस गाव में एक मुर्गी थी जो अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ हंसी खुशी रहती थी एक दिन एक तोटा उस गाव में आया और गाव के किनारे अपना एक बहुत सुन्दर घर बना कर रहने लगा वो तोटा भी बहुत सुन्दर था एक दिन घुमते घुमते मुर्गी वहां आई उसने तोते को देखा तो उसने नमस्ते किया तोते ने मुर्गी को देखा और उसे इगनौर कर दिया मुर्गी ये देख कर थोड़ी हरान हुई और वहां से चली गई और अपने बच्चों के साथ खुश रहने में व्यास्त हो गई दिन गुजरते गए, तोते की सुन्दर्ता के चर्चे पूरे गाउं में होने लगे और तोते का घर उन सभी के लिए एक मनमोहक दिश्य बन गया लोग तोते की सुन्दर्ता देखने उसके घर आने लगे मुर्गी को यह देखकर थोड़ा दुख हुआ उसने तोते को फिर से नमस्ते किया पर तोते ने उसे फिर से इग्नॉर कर दिया एक दिन गाउं में एक बड़ा मेला लगा, सभी लोग मेले में गए, तोता भी वहां गया था मेले में मुर्गी और तोता एक दूसरे से टकरा गए मुर्गी ने तोते को फिर से नमस्ते किया और उससे कहा क्या हम दोस्त बन सकते हैं? तोते ने मुर्गी को गुस्य से देखा और कहा मुझे तुमसे दोस्ती नहीं करनी है तुम तो सिर्फ एक मुर्गी हो और मैं एक तोता तुम मेरी तरह सुन्दर नहीं हो मुर्गी थोड़ी शर्मिंदा हुई पर फिर उसने तोते से कहा हाँ सुन्दर तो मैं नहीं हूँ पर दोस्ती दिल से की जाती है सुन्दर ता देख कर नहीं और दोस्ती का कोई भी मोल नहीं होता ये सिर्फ दिल से होती है तोता मुर्गी की बार पर गौर करने लगा, उसने देखा कि मुर्गी के बच्चे उसके पास खेल रहे थे और मुर्गी उनकी हिफाज़त कर रही थी तोता मुस्कुराया और बोला तुम सही कह रही हो, सच्चाई तो यही है कि दिल से दोस्ती होती है, मैं तुम्हारा दोस्त बनना चाहता हूँ इसके बार मुर्गी और तोता अच्छे दोस्त बन गए और उस दिन से उनके बीच में हमेशा दोस्तिया और समझ बनी रही तो फ्रेंस वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं लेच्ट वीडियो में एक नहीं कहानी के साथ अब तक के लिए बाए बाए